नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में घट सकता है पेट्रोल डीजल का दाम, सरकार ले सकती है बड़ा फैसला। वैट कटौती का बढ़ा दबाव। जी हां, पेट्रोलियम उत्पादों के मूल्यों में वृद्धि से बढ़ी महंगाई के बीच केंद्र सरकार ने एक्साइज ड्यूटी में पाँच रुपये और डीजल पर दस रुपये की कटौती की है। इसे लेकर राज्य में भी राजनीतिक तेज हो गई है। केंद्र की देखा-देखी भाजपा शासित राज्यों ने भी राहत का ऐलान किया है। इससे झारखंड सरकार पर भी दबाव बना है। भाजपा ने राज्य सरकार पर वैट कम करने को लेकर दबाव बनाना शुरू कर दिया है। राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने कहा कि केंद्र सरकार ने लोगों को राहत देने के लिए टैक्स में कमी की है। भाजपा शासित अन्य राज्यों ने भी टैक्स में कटौती की है। राज्य सरकार वैट की दरों में कमी कर झारखंड के लोगों को राहत दे। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने भी सरकार को वैट की दर कम करने की नसीहत दी। सांसद संजय सेठ ने कहा कि राज्य सरकार भी अपने हिस्से से पेट्रोल और डीजल में पाँच रुपये प्रति लीटर की कटौती करे। एनजीटी ने खनन से रोक हटाई, फिर भी बालू के दाम में कोई कमी नहीं। जी हां, राजधानी रांची सहित आसपास के इलाकों में बालू की कालाबाजारी होने के कारण इसकी महंगाई कम होने का नाम नहीं ले रही है। प्रत्येक वर्ष बरसात के मौसम में एनजीटी के आदेश पर बालू खनन पर 15 अक्टूबर तक रोक रहती है। बरसात में बालू की किल्लत न हो, इसके लिए राज्य सरकार बालू स्टॉक करने के लिए डीलर को लाइसेंस देती है। इन्हें स्टॉकिस्ट कहा जाता है। फिर यही बालू की दलाली करते हैं, जिसके कारण रेट बढ़ जाता है। रांची के बालू घाटों की निविदा नहीं होनी है। रांची में मई में दर बारह हज़ार से चौदह हज़ार रुपये प्रति हाईवा थी, अभी भी सत्रह हज़ार रुपये तक पहुंच गई है। दस जून को जैसे ही एनजीटी के आदेश से बालू उत्खनन पर रोक लगी, यह दर बढ़ गई। अब रोक हटने के बाद भी इसी दर पर बालू की आपूर्ति हो रही है। युवाओं के लिए अच्छी खबर, यहाँ आईटीआई में बड़ी संख्या में सीटें खाली। जी हाँ, आईटीआई एडमिशन के इच्छुक छात्रों के लिए अच्छी खबर है। राज्य के सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों की हालात यह है कि दो दो काउंसलिंग के बाद भी इनमें बड़ी संख्या में सीटें खाली रह गई है। राजधानी रांची के अलावा अन्य शहरों में स्थित संस्थानों की भी यही स्थिति है। अब रिक्त सीटों को भरने के लिए सभी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों को अपने स्तर से आवेदन मंगाकर नामांकन लेने के निर्देश दिए गए हैं। उपायुक्तों की अध्यक्षता में गठित जिला स्तरीय समिति नामांकन की अनुमति प्रदान करेगी। बता दें कि राजधानी रांची स्थित आईटीआई सामान्य में 340 सीटें खाली है, जबकि आईटीआई कल्याण में 119 सीटें खाली हैं। आईटीआई महिला में 125 तथा उग्रवाद प्रभावित क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए खुले आईटीआई में 20 सीटें रिक्त रह गई हैं। इसी तरह आईटीआई बोकारो में 148, जबकि आईटीआई नवाडीह में 20 सीटें, आईटीआई सिमडेगा सिमडेगा में एक सीटें, आईटीआई बागमारा में उन्यासी सीट, जबकि डाल्टनगंज में एक सौ इक्यावन तथा आईटीआई विश्रामपुर में 106 सीटें रिक्त रह गई है। इसी तरह अन्य संस्थानों में बड़ी संख्या में सीटें खाली रह गई है।
जेपीएससी पीटी रिजल्ट 2021, पीटी रिजल्ट में सेटिंग गेटिंग, अभ्यर्थियों का जेपीएससी में हंगामा, परीक्षा रद्द करने की मांग। जी हां, सातवीं सिविल प्रारंभिक परीक्षा के असफल अभ्यर्थियों ने इस परीक्षा में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए शुक्रवार को जेपीएससी कार्यालय का घेराव किया। जेपीएससी कार्यालय के गेट पर प्रदर्शन कर रहे अभ्यर्थियों का कहना था कि तीन केंद्रों पर लगातार क्रमांक से अभ्यर्थी इस परीक्षा में सफल घोषित हुए हैं। इससे स्पष्ट हो रहा है कि परीक्षा में कहीं न कहीं कोई गड़बड़ी हुई है। यह संयोग नहीं हो सकता है। अभ्यर्थी प्रारंभिक परीक्षा को रद्द करने की मांग कर रहे थे। कुछ अभ्यर्थियों ने जेपीएससी के सदस्यों की नियुक्ति पर भी सवाल उठाए हैं। प्रारंभिक परीक्षा में साहिबगंज, लातेहार तथा लोहरदगा के एक एक केंद्र में शामिल अभ्यर्थियों में कुछ अभ्यर्थी लगातार क्रमांक से उत्तीर्ण हुए हैं। दंतेवाड़ा में पाँच लाख का इनामी नक्सली कमांडर ढेर, सर्च ऑपरेशन में पिस्टल और बम बरामद। जी हां, छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा में सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी मिली है। डीआरजी जवानों ने पाँच लाख के इनामी नक्सली को मुठभेड़ में ढेर कर दिया है। मारे गए नक्सली की पहचान सुरक्षा बलों ने रामसू के रूप में की है। जानकारी के मुताबिक रामसू प्लाटून नंबर 16 का सेक्शन कमांडर था। इनकाउंटर के बाद जवानों को नक्सली के पास से 7.62 एमएम की पिस्टल, 5 किलो आईईडी और बम बनाने में इस्तेमाल किया जाने वाला सामान बरामद किया है। दंतेवाड़ा के एएसपी अभिषेक पल्लव ने बताया कि इंद्रावती इलाके के जवानों और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई। मुठभेड़ खत्म होने के बाद सर्च ऑपरेशन चलाया गया, जिसमें एक नक्सली का शव बरामद हुआ। इसकी पहचान रामसू के रूप में की गई है, जो प्लाटून 16 का एरिया कमांडर था। इस पर पाँच लाख रुपए का इनाम भी था। मारे गए नक्सली के पास से एक पिस्टल, पाँच किलो आईडी और वायर मिला है। रांची में स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए एम्स की जरूरत, सांसद संजय सेठ। जी हां, सांसद संजय सेठ ने कहा कि स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए रांची में एम्स की जरूरत है। इससे झारखंड के मरीजों को काफ़ी राहत मिलेगी। बता दें कि सांसद संजय सेठ बतौर मुख्य अतिथि झारखंड थोक वस्त्र विक्रेता संघ रांची के दीपावली मिलन समारोह को संबोधित कर रहे थे। शुक्रवार की शाम को कांके रोड स्थित आइडियल बैंक्वेट हॉल में आयोजित झारखंड थोक वस्त्र विक्रेता संघ के दीपावली मिलन समारोह विशिष्ट अतिथियों के तौर पर जेएमएम महिला मोर्चा के अध्यक्ष महुआ मांझी एवं एफजेसीआई के अध्यक्ष धीरज तनेजा भी उपस्थित थे। समारोह को संबोधित करते हुए सांसद संजय सेठ ने कहा कि राजधानी रांची में एम्स के खुल जाने से राज्यवासियों को काफ़ी सुविधा हो जाएगी। इससे झारखंड के मरीजों को बेहतर इलाज के लिए बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। इस बार झारखंड स्थापना दिवस और विधानसभा स्थापना दिवस के मौके पर कोई विशेष कार्यक्रम नहीं। जी हां, झारखंड विधानसभा स्थापना दिवस 22 नवंबर के मौके पर इस बार सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन नहीं किया जाएगा। कोरोना संक्रमण को देखते हुए सांस्कृतिक कार्यक्रम स्थगित किया जा रहा है। सरकार भी 15 नवंबर को राज्य स्थापना दिवस के मौके पर कोई विशेष समारोह आयोजन नहीं कर रही है। विधानसभा स्थापना दिवस पर सर्वश्रेष्ठ विधायक और उत्कृष्ट सेवा के लिए तीन कर्मियों को सम्मानित किया जाएगा। झारखंड विधानसभा स्थापना दिवस 22 नवंबर को है, जबकि झारखंड स्थापना दिवस 15 नवंबर को है।
विधानसभा की स्थापना पर स्थापना दिवस समारोह को लेकर विधानसभा द्वारा तैयारी की जा रही है। हालांकि कोई विशेष समारोह का आयोजन नहीं किया जाएगा। कोरोना को ध्यान में रखते हुए सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन भी नहीं किया जा रहा। ट्रेनों से आ रहे हैं कोरोना मरीज, जमशेदपुर स्टेशन पर दो दिनों में मिले चार पॉजिटिव। जी हां, दूसरे राज्य से जमशेदपुर में कोरोना पॉजिटिव मरीजों के आने की संख्या बढ़ गई है। बुधवार रात से शुक्रवार देर शाम तक विभिन्न मार्गों की ट्रेनों से टाटा नगर स्टेशन पर चार पॉजिटिव मिले हैं। दो दिनों में चार पॉजिटिव मिलने से स्टेशन पर सर्विलांस टीम के डॉक्टर विनय भूषण तिवारी व टेक्नीशियन कुंदन कुमार ने सतर्कता बढ़ा दी है। बता दें कि स्वास्थ्यकर्मियों की पूछताछ में चारों मरीजों ने वैक्सीन की दोनों डोज लेने की जानकारी दी। हालांकि पॉजिटिव मरीजों को एमजीएम अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। झारखंड पंचायत चुनाव, इस बार लापरवाही की तो तीन साल के लिए पंचायत चुनाव लड़ने से हो जाएंगे वंचित। जी हां, त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तैयारी शुरू हो गई है। इस बार चुनाव में भाग लेने वाले उम्मीदवारों को कई नई प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ेगा। पूर्व में आयोग ने जो आदेश जारी किया था उनमें कई नए प्रावधान को और जोड़ा गया है। नए प्रावधान के अनुसार अभ्यर्थी यदि निर्वाचन व्यय का लेखा जोखा आयोग को समर्पित नहीं करता है तो उसे तीन साल के लिए अयोग्य घोषित किया जा सकता है।